गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स, आज का ब्लॉग जो है कि इवनिंग से स्टार्ट कर रही हूँ। टाइम हो रहा है छः बज रहे हैं। और फ्रेंड्स, आज इतना फास्ट मैं मार्केट भी गई, मार्केट से आ भी गई हूँ। सब्जियाँ ख़त्म हुई थी, ग्रीन वेजिटेबल्स सारी ख़त्म हुई थी, थोड़ा आलू भी ख़त्म हुआ था। और हस्बैंड जो है कि मंडी से ला देते हैं, लेकिन इस समय बीच में ख़त्म हो गया तो फिर लाना ही था, तो दो किलो मैंने आलू भी ले लिया था, थोड़ी सी एक दो हरी सब्जियाँ भी ले लिया। और मार्केट में इस समय ना बहुत ज़्यादा ही ग्रीन वेजिटेबल्स आ रही हैं, हर तरफ सारी सब्जियाँ दिख रही हैं। लेकर आ गई हरी सब्जियों में मेथी, तो कल बनाऊंगी मेथी के पराठे। और ये देखिए सोना सोना बैठी हुई अपना पढ़ाई लिखाई कर रही हैं ये। और निखिल अभी जाए छः बजे। और बस चाय बन गई थी, चाय पी लिया। हस्बैंड अभी आए नहीं, इस समय लेट आ रहे हैं वो। चलिए सब्जियां निकालती हूँ, रखती हूँ उनको थोड़ा काट उट के छाट के, ताकि सुबह जो है कि फटाफट जो है कि बच्चों का तैयार कर सकूँ नाश्ता वास्ता। बनाना ले लिया, केला मन कर रहा था खाने के लिए, एप्पल है तो इसीलिए केला लेकर आ गई। थोड़ा सा मेरा मन कर रहा था खाने के लिए तो केला लेकर आ गई। इतनी तो इसमें डंडी निकल जाती है, मेथी कम निकलती है, डंडी है देखिए पूरी डंडी ही पूरी है, इतना निकाल दिया। बाकी सारा ये जो है ना इसमें से सारा छांट उठ के काट के रख दूंगी।
तो यहाँ पे फ्रेंड्स ये देखिए तो मेथी मैंने कट कर दिया, इनको अच्छे से जो है कि पैक करके इस तरह से फ्रिज में रख दूंगी तो मेरा एक काम निपट जाएगा। सुबह फटाफट जो है कि मेथी के पराठे बन जाएंगे।
सारे बाल झड़ जाएंगे नहीं के लिए समझ लेना, दिन भर में पचहत्तर बार शीशा देखता है और बाल झड़।
ज्यादा शीशा मत बाल देख बाल ऐसे छोटे करके रखो, फिर मैं तो हमारी तरह सफेद हो जाएंगे तुम्हारे।
<laughs>
नहीं सफेद तो नहीं होंगे बट गायब हो जाएंगे।
बहुत ज़्यादा पूरा दिन और स्पेशल कंघी।
हाँ मिले तो जरूर पहन के जाऊंगा, मिल जाएगी तो पहन लूंगा।
तो यहाँ फ्रेंड्स हो गई है मॉर्निंग। तो बस ये देखिए मेथी के पराठे बनाने की तैयारी हो रही है। तो आटा मैंने ले लिया है और इसमें जो है कि कुछ जो है कि हरी मिर्च सब ये सब डाल के मेथी के पराठे तैयार करेंगे। उससे पहले देखिए तो ये मेथी को मैंने ना धुल के अच्छे से नमक डाल के रख दिया। तो नमक डालने से एक ये फ़ायदा होता है ना कि जितना भी पानी रहता है ना इसका निकल जाता है, मतलब इसमें तो आटे में आप गूँथ लो, इससे जो है कि एक्स्ट्रा पानी अगर लगेगा तो लगा सकते हो, कम नहीं तो वैसे ना बहुत ज़्यादा हो जाता है पानी। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स तो कुछ जो है कि हरी मिर्च मैंने कट कर लिया है, अदरक है, लहसुन मैंने कूट लिया है एकदम से बारीक, और प्याज दो मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है और धनिया है, तो इन सबको भी मिला देंगे इसमें। और उसके बाद देखिए तो एक चम्मच के जितना मैंने डाल दिया इसमें अजवाइन डाल दिया है, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे, स्वाद के अनुसार डाल देंगे नमक।
और ये देखिए तो थोड़ा सा ऑयल डाल दिया, इससे सॉफ्ट सॉफ्ट बनते हैं पराठे। और बस इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए तो पहले मैं पानी नहीं डालती हूँ, पहले जितना मेथी का जो रहता है पानी ना उसी से मैं गूँथ लेती हूँ, तो थोड़ा मोड़ा जो भी पानी लगता है उसके बाद जो है कि डालती हूँ। और ध्यान यही रखना होता है, अगर पानी आप तुरंत डाल देते हो डायरेक्ट शुरू में ना तो गीले भी हो सकते हैं आपके आटे, तो ये ध्यान देना पड़ता है। और यहाँ पे देखिए तो आटा हमारा गूँथ के बिल्कुल रेडी हो गया है पराठे के लिए। और यहाँ पे बस बना रही हूँ फटाफट से मेथी के पराठे। तो मेथी के पराठे आप किसी भी शेप में बना सकते हो, जैसा भी चाहे आप पराठे जैसे बनाते हैं वैसे बना सकते हैं, नॉर्मल रोटी के जैसा भी। और बस ये देखिए तो मैं घी में इसको ना सेक दूँगी। और पराठे का असली मज़ा ना घी में ही आता है, घी में सेक के और मक्खन से खाओ ना तो बड़ा मज़ा आता है खाने में। तो बस ये देखिए मैं फटाफट से जो है कि सेकती जा रही हूँ अपना। और एक तरफ बच्चे नाश्ता भी कर रहे थे और उनको जो है कि लंच बॉक्स में भी यही पैक कर दूँगी। और ये देखिए फ्रेंड्स कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं ना देखने में। और सच में पूरे घर में ना मतलब खुशबू इसकी फैल गई थी। मेथी के पराठे बनाओ ना तो बहुत ही अच्छी सी पूरे घर में ना खुशबू सी आती है मेथी के पराठों की। तो बस फटाफट से सारे पराठे जो है कि सेक लूँगी मैं। और ये देखिए फ्रेंड्स हमारे सारे पराठे बन के रेडी हो गए हैं। तो बस ये देखिए, और बस गर्मा गर्म बच्चों को भी दे दूँगी, लंच बॉक्स पैक करूँगी और जो है कि सभी लोग नाश्ता कर लेंगे आज।
जो है कि आज बनाई थी मेथी का पराठे, तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था मेथी के पराठे। तो अभी जो है कि नाश्ता किया है मैंने मेथी के पराठे और चाय, तो मज़ा आ गया आज सुबह सुबह मेथी के पराठे। पराठे इतने अच्छे लगते हैं, खास करके सर्दियों में ना, मतलब गोभी के, मेथी के, आलू के पराठे हो गर्मा गर्म और चाय हो तो बात ही क्या, पूरा दिन बन जाता है। तो फ्रेंड्स मेरा नाश्ता हो गया आज मेथी का पराठे और चाय, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, बहुत टेस्टी बना था मेथी के पराठे। और बस अब चलिए चलते हैं ऊपर, और मशीन सही हो गई है तो मुझे लगाने हैं कपड़े, तो कपड़े लगा देती हूँ, बाकी जो काम है फिर क्लीनिंग का फिर वो मैं करूँगी। तो चलिए चलते हैं ऊपर।
यहाँ फ्रेंड्स आ गई थी मैं ऊपर, तो बस मशीन लगा दिया था मैंने, आ गई थी लगाने के लिए। और चेक भी कर रही हूँ कि मशीन सही से वर्क कर रही है कि नहीं कर रही है। तो थोड़ा देर मैं यहीं पे खड़ी थी, देख रही थी, तो अभी तो ठीक ही लग रहा था। एक दो वॉश करने के बाद पता चलेगा कि कैसी चल रही है अभी, अभी तो ठीक है फ़िलहाल। और यहाँ फ्रेंड्स मशीन लगा के आ गई थी मैं ऊपर की अलमारी जो बच्चों की है ना, तो काफ़ी दिन हो गया था मुझे, मैंने इन लोगों की अलमारी चेक नहीं किया था। तो ये लोग जो है कि कपड़े में फ़ोल्ड कर देती थी तो ये लोग रख देते हैं जैसे तैसे, तो कपड़े सारे मिक्स हो गए थे सर्दी के गर्म जो है। तो फिर मैंने कहा ना लाओ आज इनकी अलमारियाँ अच्छे से साफ़ करके जो है ना कि अच्छे से जो है कि ऑर्गेनाइज कर देती हूँ।
फ्रेंड्स अभी जो है कि नहाना वहाना मेरा ख़त्म हुआ है, टाइम हो रहा है दो बजने वाले हैं। और बच्चों की अलमारी ना ऊपर की इतनी ज़्यादा मसी हो रखी थी, काफ़ी दिन से मैंने ना देखा नहीं था। ये लोग अपने कपड़े मतलब मैं फोल्ड कर देती थी, रख देते थे। तो देखा सर्दी के, गर्मी के सारे कपड़े मिक्स हो रखे थे। कपड़े धोने के लिए मशीन लगा के फिर मैं बैठ गई, पूरा उन लोगों की अलमारी मतलब साफ़ करी, फिर जो है कि सारे कपड़े छाँटी और साथ में रूमा भी देखी तो फिर वो भी छटवा दी। मैंने बोला कि जो नहीं पहनना उसको निकाल दो, तो बस रूमा भी जो है कि जो नहीं पहनना था उसको निकाल दिए, बाकी सारा करते धरते इतना ज़्यादा टाइम लग जाता है ना, जैसे ये सब काम छेड़ो ना तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। उसके बाद जो है कि दीपावली पे मैंने जो है ना कि ऊपर के रूम की सफाई डीप क्लीनिंग तो करा था, लेकिन कुछ चेंज नहीं किया था इधर उधर। तो आज मूड किया कि थोड़ा सा चेंज भी कर देते हैं, काफ़ी दिन से एक ही जैसा है, तो बस उसको चेंज करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग गया। तो अभी कपड़े वपड़े धो के सब कुछ करके नहा वहा के अभी <laughs> जो है कि फ्री हुई हूँ, टाइम हो गया दो बज गया। तो फ्रेंड्स हम Housewife हैं तो ये सब तो लगा ही रहता है, घर के ही काम हमारा, और कुछ तो अलग से काम रहता नहीं है, वही रहता है खाना बनाना, झाड़ू, बर्तन, कपड़े, यही सब रहता है। और करना भी चाहिए, मुझे तो यही रहता है कि मेरा ऐसे ही काम करती हूँ तो टाइम भी पास हो जाता है। और हमें जब हम कहीं बाहर नहीं जा रहे हैं, बाहर वर्क नहीं कर रहे तो हमारा यही काम है और हमें पूरे ईमानदारी से अच्छे से करना चाहिए। तो हस्बैंड लोग अगर जॉब कर रहे हैं तो हमारा कर्तव्य बनता है कि अगर हम घर पे हैं, हम एक Housewife हैं, तो पूरा घर संभालना हमारा काम होता है, तो पूरा घर देखना हमारी ज़िम्मेदारी होती है ना, तो यही है। तो बस ये सब तो हमारा काम होता है, तो करना ही करना होता है ना, तो बस यही है। तो बस <laughs> मेरा काम कुछ ज़्यादा ही कभी-कभी हो जाता है। बस सारा काम ख़त्म हो गया, बस एक काम करना है। तो ये देखिए, तो यहाँ की बेडशीट जो है कि धुल दी थी ना, तो बस बेडशीट बिछाना है, तकिया कवर लगाती हूँ, फिर आराम से बैठ के जो है कि लंच करती हूँ। कितना बातें कर लेती हूँ ना आप लोगों से, मन हल्का हो जाता है, थोड़ा बात भी कर लो और अच्छा लगता है। टीवी फ्रेंड्स पहले ऑन कर लेती हूँ क्योंकि सुबह से आज ना टीवी भी नहीं देखा, टाइम ही नहीं मिला बिल्कुल भी आज।
तो जैसे ही बच्चे और हस्बैंड ऑफिस जाते, बच्चे स्कूल जाते तो पूरा घर फैल जाता है। तो मैं ऐसा नहीं होता है मेरा मेरा पूरी कोशिश रहती है कि पूरा घर व्यवस्थित करूँ, सब कुछ उनकी जगह पे अच्छे से रख दूँ, सब कुछ, ताकि बच्चे आए, हस्बैंड आए शाम को तो एकदम घर नीट एंड क्लीन और सब अपनी जगह पे सब सामान अच्छे से मिले और घर देख के अच्छा लगे। मेरा ये नहीं होता है कि हाँ बस कोई नहीं है घर में तो मैं बस ऐसे ही सो जाऊँ या बैठी रहूँ, चिल करूँ, ऐसा नहीं होता। पहले सारा काम पूरा कर लेती हूँ, हर सामान अपनी जगह पर रख देती हूँ, सारा काम फिनिश करती हूँ, उसके बाद ही मैं रेस्ट करती हूँ। हाँ कभी काल के हो जाता, अगर मैं जैसे कभी बीमार हूँ या एकदम मेरा मन नहीं है तभी मैं छोड़ देती हूँ, बाद में करती हूँ, वरना मैं पूरा काम पहले सब कुछ अपनी जगह पे सब कुछ साफ़ सुथरा नीट एंड क्लीन कर लेती हूँ पूरा घर, उसके बाद मैं आराम करती हूँ। यहाँ फ्रेंड देखिए तो सब काम मेरा ख़त्म हो गया था, तो बस मैं लंच कर रही हूँ।
ये क्या लगाई?
बैच।
दो दो बैच कैसे?
मम्मी कल पीटीएम में ना मैं वहीं पर रुक जाऊँगी।
क्यों?
मैम ने कहा है मैं आर्ट वाली मैम ने।
क्यों?
स्कूल का थोड़ा सा काम करवाने को।
स्कूल का काम कैसा करवाना?
चिल्ड्रंस डे है ना उसी के लिए। मैं।
चलो ठीक है, कपड़े वपड़े चेंज कर लो और खाना खा लो। भैया कहाँ है?
यहाँ फ्रेंड्स ये देखिए तो मैं बच्चे सभी सो गए थे, स्कूल से बच्चे आते तो वो सो ही जाते, मैं भी सो गई। आज टाइम कुछ ज़्यादा ही हो गया था तो ये देखिए सोना को आ रही हूँ मैं जगाने के लिए और टाइम देखा तो छः बजने वाला था मतलब आज कुछ ज़्यादा ही लेट हो गया था और एकदम अंधेरा सा, घर में अंधेरा ही रहता है, सब कुछ बंद कर दो ना, कर्टन्स वगैरह लगा दो तो अंधेरा ही रहता है, बट बाहर भी एकदम अंधेरा, मतलब छः बजे तक एकदम अंधेरा हो जा रहा है। तो ये देखिए पौने छः बज रहा है ना, तो बस ये देखिए अपना बच्चों को जगा दी हूँ, मतलब सोना को जगा दी थी, फिर जो है कि अपना थोड़ा फ्रेशनअप वगैरह हो रही हूँ, थोड़ा मुँह धुलूँगी, थोड़ा नींद भागे, इसके बाद जो है कि आगे का काम देखूँगी फिर। तो फ्रेंड्स सारा नीचे मैं थोड़ा फ्रेशनअप वगैरह हो के आ गई ऊपर, ध्यान आया कि कपड़े डाल रखा था और <laughs> मैं सोची थी शाम को पाँच बजे तक मैं उतार लूँगी, लेकिन सो ही रह गई, फिर अंधेरा हो गया तो सोचा ऐसे ही रख देती हूँ, बाद में कल फोल्ड कर दूँगी। और यहाँ पे देखिए तो आ रही हूँ नीचे, तो ये देखिए सोना ऐसी पड़ी हुई है, तो इसको कह रही हूँ जाओ दूध दूध लेकर आओ, चाय बनाते हैं।
मौसम ठंडा हो रहा है ना तो इसके वजह से एकदम देखिए छः बजे एकदम अंधेरा सा हो गया है। बाहर वाली लाइट जला के मैंने ना ला दी है, बाहर वाली लाइट जला के कपड़े जो है कि उतारे हैं। और आज ऐसा सो गई ना, वैसे तो सोती हूँ तो मैं इतने टाइम तक सोती नहीं हूँ, मतलब चार बजे पाँच बजे तक मतलब उठ जाती हूँ, एक आध घंटे सोती हूँ, बच्चे आ जाते हैं उसके बाद तो सोती हूँ, फिर एक घंटे डेढ़ घंटे बाद उठ जाती हूँ। बट आज ऐसी <laughs> नींद लगी ना कि मतलब इतना ज़्यादा टाइम हो गया है तो सो ही रह गई और कपड़े उतार के बस ऐसे ही रख दिया है, सोना को भी जगा दिया और चलिए बनाते हैं थोड़ा चाय।
यहाँ फ्रेंड्स चाय मेरी बन गई थी, तो सामने जिनको की मम्मी है ना, तो वो आ गई, तो वो लोग अपने घर में चले गए, किराए पे रहते थे ना, तो कभी-कभी दीदी आ जाती हैं, तो सामने दिख गई, तो मैंने बोला आ जाइए चाय पी लीजिए, तो बस उनको बुलाया और सोना चली गई थी रस लेने के लिए, तो मैं कही जाओ रस उस ले आ दो, थोड़ा चाय पीते बैठ के, तो बस उन्हीं से थोड़ा बातें भी कर रही थी मैं, और जो है कि चाय भी निकाल रही थी कि साथ में थोड़ा चाय पियेंगे। बहुत होता है ना, बड़ा दुख हो रहा था, यहाँ से चली गई। खुशी इस चीज़ की है कि उन्होंने अपना घर ले लिया है, तो इस चीज़ की बहुत ज़्यादा खुशी है, बहुत अच्छा लगता है ना इस तरह से लोग मेहनत करते हैं और उनका अपना छोटा सा आशियाना भी बहुत होता है। तो फ्रेंड्स बस चाय वाय पियेंगे और आज का ब्लॉग यहीं फिनिश करती हूँ, मिलते हैं कल फिर एक अच्छे से।